हाई दूस्तों अस्वारीकूम कैसे आप लोग मेरा नभील है यह मेरा फेवरेट वीडियो रहता है जहाँ पे मैं अलग-अलग चार्जर को एक दुस्याइट कंपेर करता हूँ आज भी आइफोन 15 है और यह दोनों ही ब्लू कलर के अंदर है दोनों की बैटरिय है 100% पे है द दूसरा अफ़ल का भी चार्जर है जो के अबल का 30 वाट वाला चार्जर है अब हो रए क्या है आइफोन 15 सीरीज आइफोन 14 जिनके अंदर 27 वार्ट तक का चार्जिंग सपोर्ट करते है यह डिवाइस का चार्यर है यह तो 20 वाट का उटपुट ही दे पाएगा 19 वाट का दे पाएगा तो 30W का भी charger Apple का आता है जिससे आप ना सेब अपने iPhone को charge कर सकते हो अपने iPad को charge कर सकते हो बलके अपने MacBook को भी charge कर सकते हो क्यों क्योंकि ये अगर आप MacBook Air लेते हो 13 inches वाले या फिर आप MacBook Air लेते हो M1 वाला M2 वाला या फिर MacBook Air M3 लेते हो base model तो उसमें भी ये ही charger जो है वो Apple provide करता है 30W का ये Apple का charger जो है काफी अच्छा भी है अलग-अलग devices अगर आपके पास है तो क्योंकि 20W सभी को fast charging कर नहीं पाता लेकिन क्या आपके iPhone के लिए अच्छा है और क्या सच में आपके iPhone को एक्स्ट्रा जूस, एक्स्ट्रा पावर, एक्स्ट्रा स्पीड दे पाएगा charging के टाइम पे और क्या आपके iPhone को कम heat रख पाएगा ये आज के वीडियो में हम चेक करने वाले है ये है वीडियो हमारा Apple 20W versus Apple का 30W charger आपल का 20W वाला charger और 30W वाला charger दोनों के अंदर जो size में difference है वो देख सकते है 30W वाला जो है वो थोड़ा सा बड़ा है और इसके अंदर आपको एक benefit ये भी मिलता है कि आप इसको इस तरीके से फुल करके निकाल सकते है और अगर आप international travel कर रहे हो तो आपके लिए बेनेफिस्ट रहता है आप दूसरा वाला यहां पर charging head जो है वो इस तरीके से लगा सकते है आपल का खुद का kit भी आता है वर्ल travel kit उसको भी आप use कर सकते है और यहां पर जिस country में भी आप जा रहे है उस country का जो connector pin है वो यहां पर लगा सकते है जो कि 20 watt वाले के साथ possible नहीं है उसके लिए आपको अलग से accessories लेना पड़ेगा अब यहां पर इनका जो wattage है actual में कितना output मिलता है वो test करेंगा तो यहां पर मैं 15 pro max रखा हुआ है और यहां पर एक display वाली cable भी है मेरे पास जो हमको wattage बता देगी तो दोनों को यहां पर मैं प्लग-in कर देता हूं और एक एक करके हम इसका wattage भी चेक कर लेते है तो यहां पर इस end को मैं सरसे बेरे 20 watt वाले cable में डाल देता हूं यह दिस्प्ले वाला end जो है यहां पर आइफोन में हम लगा कर देखते है कि कितना wattage यह देता है 20 watt वाला जो है अराउंड यहां पर ड 30 watt वाला में connect कर देता हूं और इसको भी थोड़ा time देते हैं हम ऐसे ही एक बार आके stable हो जाए तो पता चलेगा हमको कि कितना wattage जो है वो provide कर सकता है हमारे आइफोन को charging के लिए यहां पर जैसे आप देख सकते 25 पे तो चला ही गया 27 तक भी मुझे लगता है जा सकता है 27 तक compare करके देखते हैं और heating कितनी और ही वो देखते हैं इसके लिए मैं बिल्कुल जो है नए नवेले यहां पर type-c वाले ब्रेड़ेट केबल जो आपल के origin आते वही इस्तामाल करता हूं इसको पस यह charging test के लिए यूज करता हूं रख देता हूं इसलिए साफ भी आपको नजर आपको 28.6 है और यह वाला जो है सामने से यह 28.1 है तो बिल्कुल जादा कोई difference नहीं है और difference आएगा तो जादा आएगा तबी कुछ फरक जो है देखने मिलेगा यह आदर डिग्री का एक डिग्री से कोई फरक पढ़ता नहीं अगर charger का यहां पर हम temperature चेक करें तो 20 watt वाले की वह मैं इस वाले से कनेक कर देता हूं और दूसरी केबल जो 20 watt वाले की है वह मैं इस वाले आईफोन से कनेक कर देता हूं अपि मैंने on किया नहीं है तो it is a fair comparison हम temperature भी चेक करेंगे सबसे बहले बूट अप कौन सा फोन होता है वह हम चेक करने वाले है और यहां पर हम timer भी कौन सा कर पाता है अगेन आपको बदा दूगिए वाले जो आईफोन है 30 watt वाले charger से से कनेक्टेड है और यह वाले जो आईफोन है math220 वा व ले charger से connected है सबसे पहले यहां पे ज्ञूट है वहां पर यहां पर फूट पर ज़दा होगा बैटली तो वहां पर पहले फ्रण्य इसका फरक होता है लेकिन आगे देखना है हमको कि 30 watt वाला जादा जो है fast charge करता है या फिर यह हमारा 20 watt वाला यहाँ पर देख सकते हैं दोनों जो है similar condition में एक काम कता हूँ मैं यहाँ दोनों को unlock करके दोनों के अंदर जो है मैं airplane mode डाल देता हूँ ताकि यह और fair comparison हो जाए क्य जो है 30 minutes के अंदर 50% charge हो जाने चाहिए तो यहाँ पर इसका Bluetooth वगरा सब चीज में off कर देता हूँ यहाँ पर इसका भी disconnect कर देता हूँ और let's see के 30 minutes में कौन सा जाधा charge होता है फिलाल इसको मैं lock करके रख देता हूँ के दोस्तों तो अभी 30 minutes जो है हमारे test के होने आये है जैसी 30 minutes होगा यहाँ पर मैं देखूंगा कौन सा phone कितना charge हुआ है और temperature कितना हुआ है यहाँ पर 30 हो गया और यहाँ पर हम चेक करते हैं तो इसको एक बार जो है unlock कर लेते हैं इसको भी unlock कर लेते हैं अनलॉक करके देख charger है इसले शायद बहुत अच्छे से optimize करके इसने जादा भी charge कर लिया है और अभी इनका जो temperature है वो भी हम चेक कर लेंगे 20% 21% का difference तो आया ही है temperature चेक करते है पहले 30 watt वाले का तो यह 40 degree Celsius पे सामने 20 watt वाला 33.8 degree Celsius तो 30 watt वाला definitely जादा गरम कर रहा है phone को लेकिन 6 degrees से उससे जा charger का temperature चेक करें तो 30 watt वाले का 36 degree Celsius है और यहाँ पे 20 watt वाले का यह 40 degree Celsius है तो यहाँ पे यह cooler है charger इसके मुकाबले लेकिन उसमें भी difference नहीं है और यहाँ पे 30 watt वाला जो है faster चार्ज कर रहा है लेकिन 6 degree जादा गरम भी कर रहा है अभी 80% कौन सा phone पहले पहुशता है वो भी च बैटरी भी दिखा देता हूं बैटरी हेल्ट वगर अभी दिखा देता हूं आपको यह बैटरी में है बैटरी हेल्ट नॉमल है और दोनों की 100% है बस cycle कार्ण में जोड़ा सा फरक है लेकिन 100% बैटरी है और यहाँ पे charging optimization दोनों में आप देख रहे है नन करके आ रहा है य 20W वाले का temperature है वो 33.2 degree Celsius है और 20W वाले से connected 35.5 है तो यहाँ पे अब यह cooler चल रहा है यह थोड़ा सा hot चल रहा है उसके मुकाबले आकि हम लोग AC room में बैटे है गर्मियों के season में आप गरम गरम जगा पे अगर करेंगे track तो जाधा बताएगा यहाँ पे 33.8 है पीछे back side पे और इस वाले में भी देख लेते है तो इसमें जो है कितना है इसमें 36.9 है तो यह थोड़ा सा warm feel भी हो रहा है तीन डिगरी का फरक है यहाँ पे charger का temperature भी देख लेते है तो 34.1 degree Celsius है 30W वाला और 20W वाला जो है वो 41 degree Celsius है तो यहाँ पे charger भी जो है वो जाधा थंड़ा है 30W व जैने कि Apple का 20W वाला charger और यह जो है यह 90 पहुच चुका है यह 80 पहुच चुका है 91 है तो 10-11% का difference है अब यहाँ पे temperature भी हम चेक कर लेते और यहाँ पे भी देख लेते तो यह 35.5 और यह 32.2 degree Celsius पे पीछे भी देख लेता हूं है यहाँ पे यह 32.7 है और 20W वाला है वो 36.5 ह तो difference तो है 20W वाला जादा गरम कर रहा है फोन को और 30W वाले का temperature चेक करेंगे charger का 34.6 है और 20W वाले charger का 41.7 है तो definitely 30W वाला superior है faster चार्ज करने में भी और यहाँ पे दोनों में जो difference आया है 80% चार्ज करने में वो आया है 18 minutes का faster charging चाहिए आपको up to 80% definitely इसके लिए आपको जा एक 99% पे है तो यहाँ पे मैं फिसे एक बर लाब दबा दिता हूँ अब यहाँ पे आप देखेंगे इसको 2 घंटा 10 मिट लगा और यह 2 घंटा 10 मिट नॉमल ही है दोनों चार्ज के लिए क्यों ऐसा होता है 80% के बाद जो है ट्रिकल चार्जिंग मोड में चला जाता है इसमें 18.5 मिनिट का डिफरेंस यहाँ पे आया है दोनों चार्जर के अंदर तो पुरा वीडियो देख लिया दोस्तों आपने पूरा कंपैरेजन देख लिया अब मैं आपको जो लास्ट में चीज होई इसको तो डीटेल में समझाना चाहता हूँ ट्रिकल चार्जिंग ज उससे आपकी बैटरी जो है slow चार्ज की जाएगी इस वज़े से दोनों ही चार्जर जो है उन्होंने exact same time पे 100% चार्ज किया फोन को जबके जो 0-80% का जो चार्जिंग टाइम था उसमें 18.5 यह पौने 19 मिनिट का फरक था जो के बहुत बना डिफरेंस होता है तो यहाँ प सिर्फ पूरा comparison करके बताना चाहता हूँ क्योंकि आप पैसा spend कर जो कुछ product के लिए तो आपको पूरी understanding यह होनी चाहिए और अगर आप full charge करने के लिए देख रहे हो तो उसमें कुछ speed में difference या temperature में difference है या नहीं वह भी आपको में समझावाओ अब यहाँ पे मैंने कुछ और companies के charges भी compare किये थे Apple के 20 watt वाले charger से जो इससे सस्ते है speaking का 35 watt का आता है GANG charger जो इससे सस्ता है Apple के 20 watt वाले से भी सस्ता है और इसका भी charger जो है 20 watt वाला यह Apple के charger सस्ता है और बोट का तो 300-400 रुपे का charger है लेकिन इन में से कोई भी charger जो है trickle charging नहीं दे पाया मतलब 80 के बाद safely 100% तक नहीं लेगी जा पाया लेकिन Apple के charger जो है वो यह चीज कर पाते है जो के great deal है और आपके phone के battery health कभी-कभी आपको 100 percent करना है तब भी अच्छे से maintain कर पाएंगे आप इससे तो आपको कौन सा चार्ज लेना चाहिए 20 watt वाला या 30 watt वाला देखिए अगर आपको fast charging चाहिए जो आपका phone capable है जो आपका iPhone capable है तो आपको 30 watt वाला ही लेना पड़ेगा 20 watt वाले से आपका का काम होने वाला नहीं है क् 27 watt का जो output उसको लगता है वो आप दे ही नहीं पाएंगे 20 watt वाले से और दूसरा रीजन है 30 watt वाला लेने का इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया था यह जो charging का head है यह आप change कर सकते है दूसरे किसी भी country का आप लगा सकते है आपल का world travel kit भी ले सकते है जो के बहुत दा म लेंगा भी नहीं है और फिर आप कहीं भी travel कर रहे हो तो आपका काम उसमें भी हो जाएगा और तीसरा reason यह हो सकता है इसको लेने का कि आपको iPhone के अलावा Macbook, iPad वगरा भी charge करने होते है तो यह उसके लिए भी safe है और उसके लिए जरूरी भी है क्योंकि 20 watt वाले से काम होने वाला नहीं है आपका और इसके साथ अगर आपके पास Samsung का फोन है कुछ और है तो वह भी कर पाएंगे अपको इन में से जो भी लेना है ले सकते है लिंक description में है Apple authorized reseller license का वहां से आप इनको order कर लीजे जो 20 watt वाला है उसकी कीमत है 1700 और जो आपका 30 watt वाला charger है उसकी कीमत है 38 1800 वी लेकिन जो extra पैस आप इसके लिए दे रहे हो it is completely worth it लिंक description में वहां से आप purchase कर सकते है all over India कहीं भी आप उसको मंगवा सकते है extra कोई delivery charge आपको नहीं लगेगा और मैं यहाँ पे उनका link इसलिए दे रहा हूं क्योंकि Apple authorized reseller से लेने में क्या आपको safety हो जाती है duplicate product आपको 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 आज का वीडियो पसना का पस्ते है वीडियो को लाइक और शेर जरू कीजिए मैं इस चानल को सब्सक्राइब जो किजिए गुडबाए